भारतीय जनता पार्टी के पूर्व विधायक gyandev ahuja का मॉब लिंचिंग को लेकर एक विवादित वीडियो सामने आया है। इस वीडियो में gyandev ahuja कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उन्होंने तो पहली बार मारा है, हमने तो पांच मारे हैं। खबर है कि अब gyandev ahuja पर एफ I R दर्ज कर ली गई है।
हजार लोगों का कार्यक्रम करेंगे तो जनता का दबाव बनेगा। और ये एक घटना थोड़ी है, बहुत सारी घटनाएं हैं, सारी घटनाओं को लेकर
नहीं, अब तक तो पांच हमने मारे हैं मुरली जी, अब तक तो पांच हमने मारे हैं, चाहे लावणी में मारा और चाहे बहरोड में मारा, चाहे बीदुका में मारा, अब तक तो पांच हमने मारे हैं।
वो मारे होंगे
ये इस एरिया में पहली बार हुआ है कि उन्होंने मारा है, वरना अब तक तो हमारे लोगों ने, मैंने खुलम खुला छूट दे रखी है कार्यकर्ताओं को, मारो सालों को जो को किसी को तुम तस्करी करें, खुलम खुला छूट दे रखी है। वो बरी भी करवाएंगे, जमानत भी करवा दी। आंदोलन चलाने वाले चलाते हैं, आंदोलन का रूपरेखा तैयार करनी पड़ती है। आते हैं
तो करो फिर, और क्या है।
करेंगे। अब मेरे को तो वापस जयपुर जाना है, मैडम बहुत सीरियस है।
अभी अभी तो ये है भाई।
सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा वीडियो शुक्रवार का बताया जा रहा है, जब gyandev ahuja गोविंदगढ़ में चिरंजी लाल सैनी के परिवार से मिलने गए थे। आपको बता दें कि अन्य समुदाय से ताल्लुक रखने वाले कुछ लोगों ने चौदह अगस्त को सब्जी विक्रेता चिरंजी लाल को चोरी के संदेह में बुरी तरह पीट दिया था, जिसके कारण इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। पुलिस ने इस मामले में कई आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। शुक्रवार को चिरंजी लाल के परिवार से मिलने गोविंदगढ़ पहुंचे gyandev ahuja एक कार्यक्रम में बैठे दिखाई दे रहे हैं। वीडियो में ये सुना जा सकता है कि वह कहते हैं, सब लोग बैठे हैं गोविंदगढ़ के, आंदोलन चलना चाहिए, जबरदस्त चलना चाहिए। बीच में एक अन्य व्यक्ति कह रहा है, बड़ा आंदोलन करने से ही दबाव बनेगा और ये कोई पहली घटना नहीं है। इस पर आहूजा बीच में टोकते हुए कहते हैं, नहीं, अब तक तो हमने पांच मारे हैं, चाहे लालवंडी में मारा, बहरोड में मारा, ये सब एरिया में पहली बार हुआ है, वरना मैंने तो कार्यकर्ताओं को खुली छूट दे रखी है, मारो जो गोकशी या गोतस्करी करता मिले, बरी भी करवाएंगे, जमानत भी करवाएंगे। आंदोलन चलाने के लिए रूपरेखा बनानी पड़ती है। आपको बता दें कि हाल ही के वर्षों में राजस्थान के अलवर में मॉब लिंचिंग की घटनाएं हुई हैं, जहां पर गोरक्षा के नाम पर विशेष समुदाय से ताल्लुक रखने वाले लोगों पर हमले किए गए। आहूजा जिस बहरोड का जिक्र कर रहे हैं, वहां एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह को पचपन वर्षीय पहलू खान की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। इसी तरह आहूजा ने अपने बयान में ramgarh क्षेत्र के लालबंडी का नाम भी लिया है। लालबंडी में भी बीस जुलाई दो हज़ार अठारह को गो तस्करी के आरोप में रकबर उर्फ अकबर खान की मॉब लिंचिंग कर दी गई थी।